तो हम स्टार्ट करते हैं React सेटअप से। React सेटअप करने के लिए आप React की साइट पे जाके फॉलो कर सकते हैं उनके कुछ मेथड्स, क्योंकि ये काफ़ी अपडेट होते हैं। हो सकता है अगर आप ये वीडियो बहुत बाद में देख रहे हो तो ये रेलेवेंट नहीं हो आपके लिए। करंटली हम इसको टर्मिनल से या कमांड प्रॉम्प्ट जो होता है उससे इंस्टॉल करेंगे। आपको टर्मिनल ओपन करना है, उस पर आपको जाना है उस डायरेक्टरी पे जहाँ पे आप React का प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ डेस्कटॉप पे जा रहा हूँ। उसके बाद आप एक कमांड लाइन टूल यूज़ कर सकते हो npx, उससे आप npx create react app और फिर आपकी ऐप का नाम, यहाँ पे मैं माई ऐप यूज़ कर रहा हूँ, आप कुछ भी लिख सकते हो, उस नाम का आपका प्रोजेक्ट बन जाएगा। तो इसको कमांड को एग्जीक्यूट करोगे तो काफ़ी देर तक चीज़ें इंस्टॉल होंगी, डिपेंड आपका इंटरनेट कनेक्शन कैसा है, आपका प्रोसेसर कितना फास्ट है। फाइनली एक React प्रोजेक्ट बना देगा। तो इसमें आपको इंटरनेट कनेक्शन चाहिए। इसके एंड में आपको एक डायरेक्टरी मिलेगी माई ऐप नाम की, आप सीडी करके उसमें मूव हो सकते हैं। अब आप माई ऐप डायरेक्टरी के अंदर हैं तो आप इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर सकते हैं यूजिंग npm start। तो ये आपका प्रोजेक्ट स्टार्ट कर देगा लोकल सर्वर पे, local host by default port 3000 है। आप देखेंगे आपके ब्राउजर में वो अपने आप भी पॉपअप हो जाएगा, अदरवाइज आप खुद से भी चेक कर सकते हैं लोकल होस्ट 3000 पे, और आपको एक डिफॉल्ट React का पेज दिखाई देगा। तो मतलब आपका React इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है, ये प्रोजेक्ट अब आप स्टार्ट कर सकते हो React पे। तो अब हम समझते हैं कि React आखिर में करता क्या है। React और कई फ्रेमवर्क्स ऐसे हैं जो कंपोनेंट बेस्ड हैं। तो जब आप एक वेब पेज देखते हो तो वो बहुत सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है, बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं। इन चीज़ों को हम यहाँ पे Components बोलेंगे। तो Components एक एक HTML टैग नहीं है, वो इस तरह की विजिबल चीज़ है जो अपने आप में अलग है। जैसे ये फोटो फ्रेम, कैलेंडर, ये लिस्ट या फिर ये चैट बॉक्स, ये सब चीज़ें अलग हैं, इनको हम एक कंपोनेंट मान सकते हैं। ये सभी चीज़ Components बोली जाएंगी React में। तो React में आप Components डिजाइन करते हो और उनको फिर रीयूज करते हो और उनमें प्रोग्रामिंग करते हो। तो बेसिकली React कंपोनेंट के कुछ पार्ट्स हैं, HTML code जिसको हम यहाँ JSX बोलेंगे, और उसके अलावा CSS, और उसके अलावा JavaScript जो कि प्रॉपर्टीज और मेथड के फॉर्म में होगी, जो इसी HTML code और CSS को मॉडिफाई करने के काम आएगी। जैसे आप एक बटन पे क्लिक करते हो तो कुछ मॉडिफिकेशन होना चाहिए, तो ये सब JavaScript भी हम उस कंपोनेंट के अंदर लिखेंगे। तो ये तीन चीजें किसी भी कंपोनेंट को बनाती हैं। कोई कंपोनेंट बहुत ही सिंपल भी हो सकता है जिसमें JavaScript मिनिमम है, या फिर बहुत कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है। तो हम देखेंगे कितनी तरह से हम कंपोनेंट बना सकते हैं और उनमें क्या-क्या टर्म्स हैं, क्या-क्या कॉन्सेप्ट्स हैं। तो सबसे पहले मैं एक ये पिक्चर कंपोनेंट बना रहा हूँ। ये एक सिंपल पिक्चर विद फ्रेम है, इसमें कुछ Components हो सकते हैं जैसे कि बॉर्डर है इसका, ये इमेज है, ये बैकग्राउंड है। तो ओवरऑल मैं इसको React में एक Code की फॉर्म में लिखता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये Code एक फंक्शन है और फंक्शन कुछ रिटर्न कर रहा है। जो रिटर्न कर रहा है वो HTML जैसा दिख रहा है, लेकिन उसको यहाँ हम JSX बोलते हैं। आप देख रहे हैं वो ऑलमोस्ट HTML जैसा है, कुछ फर्क आपको नजर आ सकता है, बट इसमें अभी एक डिव और इमेज है जो कि ये आउटपुट हमको अभी करंटली दे रही है। और क्लास में एक बॉर्डर है, क्लास में क्लास की जगह क्लास नेम यूज किया हुआ है। ये सब चीजें JSX होने की वजह से यहाँ पे है, बट करंटली आप इसको अज्यूम कीजिए कि HTML है और वैसा ही एक इफेक्ट जनरेट कर रहा है। तो इस कंपोनेंट को मैं पिक्चर कंपोनेंट बोलूंगा। इस पिक्चर कंपोनेंट को अब मैं HTML टैग्स की तरह कहीं भी अपने वेब पेज में यूज़ कर सकता हूँ और उससे मेरे को हर बार ये पिक्चर कंपोनेंट वापस मिल जाएगा। यानी आपको बार बार ये पूरा कोड जो आपने ऊपर देख रहे हैं लिखना नहीं पड़ेगा, वन टाइम आप इसको डेवलप करते हैं और फिर यूज़ कर सकते हैं। और इसमें चेंज भी करना है तो आप केवल पिक्चर कंपोनेंट के फंक्शन के अंदर जाके चेंज कर सकते हैं। तो देखते हैं इस चीज़ का यूज़ क्या है। सपोज मैं एक पिक्चर कंपोनेंट लिखता हूँ, उससे पिक्चर क्रिएट हो जाती है। तो एक चीज़ इसमें है कि ये रीयूजेबल तो है, अगर आप दो बार इस टैग को यूज करोगे तो दो पिक्चर आ जाएंगी, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसमें अभी फिक्स्ड इमेज है। तो क्या ये फिक्स्ड इमेज को हम चेंज कर सकते हैं? तो हम एक और कॉन्सेप्ट देखते हैं जिसमें इस चीज़ को डायनेमिक कर पाए। सपोज ये कोड है, यहाँ पे अगर आप देख रहे हो React कंपोनेंट, तो आप देख रहे हो कि सोर्स में परसेंट जेपीजी फिक्स है और कोई भी तरीका नहीं है टैग में उसको आप चेंज कर सको। तो हम एक नई तरह से इस कोड को लिखते हैं जिसमें आप, आप देख रहे हो कि फंक्शंस में आर्ग्यूमेंट में कुछ है प्रॉप्स और सोर्स में प्रॉप्स डॉट यू आर एल ऐसा कुछ पास किया हुआ है। तो हम देखते हैं आपका टैग कैसे लिखा जाएगा। तो ये प्रॉप्स एक तरीका है जिससे आप चेंज कर सकते हो इमेज या कोई भी चीज जो पिक्चर कंपोनेंट के अंदर है। तो प्रॉप्स से हम प्रॉप्स डॉट यू आर एल निकाल रहे हैं। तो पिक्चर कंपोनेंट में आप देखोगे यहाँ पे मैंने एक यूआरएल डिक्लेयर किया है। तो ये जो यूआरएल है वही प्रॉप्स के अंदर अपने आप चला जाता है और उससे आप पर्सन डॉट जेपीजी निकाल सकते हो। कल को आप उस पर्सन डॉट जेपीजी इसको चेंज भी कर सकते हो। जैसे मैं उसको साइड पिक कर देता हूँ और साइड पिक जेपीजी से एक नई इमेज वहां पे लोड हो सकती है। हो क्या रहा है, जब आप पिक्चर कंपोनेंट ये टैग लिखते हो तो एक प्रॉप्स क्रिएट हो जाता है जो आर्ग्यूमेंट ऊपर पास हुआ है, उसमें अपने आप एक जेसन ऑब्जेक्ट या JavaScript ऑब्जेक्ट बन जाता है यूआरएल पर्सन जेपीजी इस तरह का। तो ये यूआरएल क्योंकि एक ही एट्रीब्यूट था, एक से ज्यादा होते तो बड़ा JavaScript ऑब्जेक्ट बन सकता था। तो ये प्रॉप्स अगर ऊपर हमने पास किया है तो उसमें से वो डॉट यूआरएल यहाँ पे एक्सेस कर रहा है, इस वजह से आप जो भी जेपीजी इमेज है वो यूज कर सकते हो। तो अब आप देख रहे हो कि पिक्चर कंपोनेंट थोड़ा फ्लेक्सिबल हो गया है। तो एट्रीब्यूट जैसी कोई चीज है जिसको हम यहाँ प्रॉप्स कहते हैं और उससे आप किसी भी कंपोनेंट को और भी फ्लेक्सिबल बना सकते हो। एक एग्जाम्पल देखते हैं इसी का जिसमें हम दोनों इमेजेस यूज कर रहे हैं और दोनों में हम पिक्चर कंपोनेंट में यूआरएल डिफरेंट यूज कर रहे हैं। तो ये काफी इजीली पॉसिबल है, एक ही पेज में आप एक तरह से पिक्चर कंपोनेंट को दो जगह यूज कर रहे हो दो डिफरेंट चीजें दिखाने के लिए। तो प्रॉप्स एक तरह से इस तरह का फॉर्मेट ले लेंगी दोनों ही केस में, जहां यूआरएल में कुछ वैल्यू होगी। अगर आप एक से ज़्यादा प्रॉप्स देना चाहते हो तो वो भी पॉसिबल है। सपोज आप बैकग्राउंड कलर को भी वेरिएबल बना लेते हो तो आप बीजी कलर इस तरह से एक एट्रीब्यूट पास कर सकते हो, जिसको ऑब्वियसली आपको कोड में भी कहीं चेंज करना पड़ेगा, लेकिन ये चीज़ भी पॉसिबल है। ये एक तरह से दो प्रॉप्स हो गई और इस तरह का कुछ ऑब्जेक्ट बनेगा जिसमें दो प्रॉपर्टीज होंगी। तो आपको समझना है कि जो चीज़ एट्रीब्यूट जैसी दिख रही है पिक्चर कंपोनेंट में वो प्रॉप्स है। प्रॉप्स अपने आप एक ऑब्जेक्ट बना लेता है और वही ऑब्जेक्ट आप अपने कोड के अंदर यूज कर सकते हो और चीज़ों को चेंज कर सकते हो। तो एक तरह से आप इस टैग को मॉडिफाई कर सकते हो यूजिंग प्रॉप्स।
तो इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं React के सेटअप से। सबसे पहले आप React की साइट पे जाके देख सकते हैं कुछ मेथड्स और टूल चेन्स उन्होंने दी हुई हैं React के सेटअप के लिए। काफी तरह के मेथड्स हैं जिससे आप React को डाउनलोड कर सकते हो और प्रोजेक्ट स्टार्ट कर सकते हो। सबसे जो कॉमन और ईजी मेथड है वो npx टूल चेन से है। तो इसमें आपको npx create react app और आपकी ऐप का नाम लिखना है। तो ये जो कोड है इसको मैं कॉपी करके टर्मिनल पे कहीं भी पुट कर सकता हूँ जहां पे मेरे को अपना प्रोजेक्ट बनाना है। तो जैसे ही मैं इसको रन करता हूँ, ये इंटरनेट से React के सारे मॉड्यूल्स डाउनलोड करने लग जाता है और उनको कंपाइल करता है। हो सकता है इस प्रोसेस में आपको काफी टाइम लगे, ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट स्पीड पे। बाद में इंस्टॉलेशन आपके प्रोसेसर पे भी डिपेंड करता है। तो बहुत कुछ इंस्टॉल होगा। अगर आपका फास्ट सिस्टम है तो बहुत ही जल्दी हो जाएगा, अगर बहुत स्लो सिस्टम है तो ये प्रोसेस पांच मिनट भी लगा सकता है। तो एक बार फिनिश होने के बाद आपके पास ऐसी स्क्रीन आ जाएगी, लास्ट में हैप्पी हैकिंग या कुछ ऐसा लिखा जाएगा। आप देख सकते हो ये कंप्लीट हो गया है। आप देख सकते हो कि किस डायरेक्टरी में आपने ये इंस्टॉल किया है। जहां भी आपको ये प्रोजेक्ट बनाना हो वहीं ये कमांड रन करें, अदरवाइज आपको बाद में डायरेक्टरी चेंज करनी पड़ेगी। तो अब माई ऐप नाम से एक डायरेक्टरी बन गई होगी, उसमें मैं जा सकता हूँ। जस्ट मेरे को सीडी करके माई ऐप में जाना होगा। आप चाहते तो प्रोजेक्ट का नाम भी चेंज कर सकते थे। तो जब आप इसमें देखेंगे माई ऐप में एलएस करके तो आपको कुछ फाइल्स दिखाई देंगी। तो सबसे पहले इन फाइल्स को हम इस प्रोजेक्ट को ओपन ही कर लेते हैं वीएस कोड में और समझते हैं कि ये सारी फाइल्स क्या कर रही हैं। तो प्रोजेक्ट्स में मेरा माई ऐप है और इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने इनिशियल लोकेशन चेंज कर ली थी इंस्टॉलेशन के बाद। अब आप देखोगे इसमें कुछ फाइल्स हैं। नोड मॉड्यूल्स शायद आप जानते हो, यहाँ आपके सारे एनपीएम मॉड्यूल्स इंस्टॉल होते हैं। यहाँ सोर्स वो फोल्डर है जिसमें मोस्टली आप कोड करने वाले हो। तो एसआरसी सोर्स ही है वहां पे है जहां पे आपका पूरा React का कोड लिखा हुआ है। तो मैं सबसे पहले npm स्टार्ट करूंगा इस फाइल के अंदर, जिससे कि आपका ये कंपाइल होके एक लोकल सर्वर स्टार्ट हो जाएगा जिसपे आपकी React की ऐप लोड हो जाएगी। तो एक तरह का लाइव सर्वर है जो अपने आप चेंजेस कोड में जो भी होते हैं उसको लेता जाता है और आपके लोकल होस्ट पे उसको लोड कर देता है। तो ये थोड़ा टाइम ले सकता है। वंस जैसे ही लोड होता है तो आपको यहाँ पे एक React पेज दिखाई देगा। तो डिपेंडिंग ऑन कौन सा वर्जन आप React का यूज कर रहे हो, एक डेमो पेज दिखाई देगा जो ऐसा सिमिलर हो सकता है जैसा मेरे को दिखाई दे रहा है या थोड़ा डिफरेंट भी हो सकता है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप ऐप जेएस में जाके इसको चेंज कर सकते हो। तो अब हम सोर्स में देखते हैं कि क्या-क्या फाइल्स हैं जिससे हम React का कोड चेंज कर सकते हैं और वो पेज जो डिफॉल्ट पेज है वो भी हमको कैसे दिखाई दे रहा है। तो मैं एक्सपेंड कर लेता हूं अपना कोड एडिटर और यहाँ पे अगर मैं सोर्स पे क्लिक करता हूं तो यहाँ ऐप जेएस एक दिखाई देगा। तो इसके अंदर मोस्टली आपका React का कोड रखा हुआ है। सबसे टॉप पे आपका इंडेक्स जेएस कॉल होता है। तो स्टार्ट करते हैं टॉप से। सबसे पहले आपको पब्लिक फोल्डर में जाना है जो होस्टेड फाइल है। यहाँ पे आपको एक इंडेक्स HTML फाइल मिलेगी, इसमें आईडी रूट करके एक डिव मिलेगा। ये वो डिव है जिसपे आपका React का डोम अटैच होता है। तो React का डोम जो अटैच होगा वो उस आईडी रूट पे होगा और ये चीज लिखी होगी इंडेक्स जेएस पे। तो इंडेक्स जेएस पे यहाँ पे एक लाइन आपको दिखेगी React DOM डॉट रेंडर और यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये जो ऐप कंपोनेंट है वो रूट पे अटैच हो जाएगा। तो यहाँ पे वो रूट उसका आईडी दिया हुआ है और यहाँ ऐप कंपोनेंट दिया हुआ है। ऐप कंपोनेंट एक्चुअली में यहाँ पे डिफाइंड नहीं है, वो ऊपर से इंपोर्ट किया आपने देखेंगे यहाँ डॉट स्लैश ऐप से हुआ है। तो ऐप जेएस में आपका ऐप कंपोनेंट डिक्लेयर किया हुआ होगा। क्या Components होते हैं वो हम आगे कुछ वीडियोस में देखेंगे, बट अभी के लिए हम ये जो कंपोनेंट यहाँ पे डिक्लेयर किया हुआ है ये सब कुछ कंप्लीटली डिलीट कर देंगे और स्क्रैच से हम अपना पहला कंपोनेंट बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको React इंपोर्ट करना पड़ेगा React लाइब्रेरी से। ये सब चीजें एनपीएम से ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो चुकी होंगी। और मैं एक छोटा सा जेएसएक्स बनाऊंगा। जेएसएक्स हम उस HTML को बोलते हैं जो React में रिटर्न होता है, तो एक्चुअली वो JavaScript ऑब्जेक्ट होता है। तो यहाँ जेएसएक्स नाम से मैं एक कंपोनेंट बना रहा हूँ और सिंपल सा एक कंपोनेंट है जिसमें मैंने हेलो React लिखा है। ये कांस्टेंट है, अभी मैं इसको फंक्शन भी नहीं बना रहा, तो अभी मैं इसको सीधे ही इंपोर्ट कर लेता हूँ इस जेएसएक्स को यहाँ पे। तो इस तरह से आप इंपोर्ट कर सकते हो क्योंकि आपने यहाँ कांस्टेंट है, एक्सपोर्ट करना पड़ेगा इसको पहले। कांस्टेंट को जैसे ही आप यहाँ इंपोर्ट करते हो इसको यहाँ पे आप यूज भी कर सकते हो। तो मैं सीधे इस टैग की जगह यहाँ पे सीधे जेएसएक्स लिख देता हूँ। आप देखोगे एक तरह से React चल गया है, यहाँ पे हेलो React लिखा आ गया है, तो आपका जेएसएक्स काम आया है। मोस्टली हम इस तरह का कांस्टेंट नहीं यूज करेंगे, हम एक तरह का फंक्शन बनाना चाहेंगे, बट अभी के लिए हम जस्ट देख रहे हैं कि किस तरह से React एक सिंपल JavaScript लाइब्रेरी है। तो यहाँ जैसे हेलो React JS मैंने कुछ अपडेट किया तो लाइव अपडेट हो रहा है। तो यहाँ रूट में एक तरह से इस रूट डिव के अंदर आपका पूरा React DOM अटैच हो गया है। सपोज आप इस आईडी को चेंज कर देते हो और यहाँ React रूट लिख देते हो तो ये एप्लीकेशन में कुछ एरर आएगा। रीजन ये है कि आपका डोम का कोड अभी भी रूट को फाइंड कर रहा है। तो इसको सही करने के लिए ये चीज हम इसलिए ट्राई आउट कर रहे हैं ताकि आप समझ सकें कि किस तरह से HTML में आपका React अटैच्ड है। तो यहाँ document dot element dot get ID में आपको React रूट लिखना होगा। तो इस लाइन से आप क्या कर रहे हो, React DOM को अटैच कर रहे हो। तो यहाँ पे हमने React DOM लिख दिया है, एक्चुअली React रूट उसका नाम है। तो यहाँ पे React रूट आपको लिखना पड़ेगा और उस चीज से ये प्रॉपरली लोड होगा। तो देख रहे हैं आप ये वापस से सही हो गया। तो अगर मैं एक से ज्यादा जेएसएक्स एलिमेंट यानी ये जो HTML जैसा दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये दिखा भी रहा है हमको, एक एरर आएगा क्योंकि इसमें कुछ ऐसा रूल है कि एक ही पेरेंट हो सकता है, मतलब एक टॉप पेरेंट चाहिए, एक सिंगल रूट होना चाहिए। जैसे ये यहाँ पे मैं एक डिव डिक्लेयर कर देता हूँ, तो इस तरह का जेएसएक्स ही वैलिड है। तो React में JavaScript एलिमेंट्स जेएसएक्स आप जो बनाते हो उसमें ये फॉर्मेट ज़रूरी है कि एक टॉप पेरेंट हो, ये इसका रूल है। अगर पेरेंट दो हैं या दो सिबलिंग आपको दिखाई दे रहे हैं तो गलत फॉर्मेट है, उनको आपको एक पेरेंट डिव या किसी चीज़ में इंक्लोज करना चाहिए। तो ये तो हो गया एक बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल किसी कंपोनेंट का। ऐसा ही मैं एक और कंपोनेंट बना लेता हूँ, तो इसका मैं नाम डिफरेंट कुछ दूंगा। तो कंपोनेंट वन और कंपोनेंट टू। जनरली वैसे आप कंपोनेंट के नाम कैपिटल से शुरू करते हो, यहाँ पे मैंने लेकिन स्मॉल में लिख दिया इसको। तो कंपोनेंट वन आप यहाँ पे सीधे कॉल करके देखोगे और ये चीज़ यहाँ पे देखते हैं कि रीलोड होती है। तो इसमें मैंने थोड़ा सा डिफरेंशिएट कर देता हूँ, इसमें वन लिख देता हूँ और इन दोनों में मैं यहाँ पे टू लिख देता हूँ। तो अब ये क्लियरली पता लगेगा कि ये कंपोनेंट वन है और अगर आपको कंपोनेंट टू लोड करना है तो आप कंपोनेंट टू पुट करोगे इंडेक्स जेएस में। तो अभी मैं साइड बाय साइड ब्राउजर्स को अटैच कर रहा हूँ ताकि हम लाइव चेंजेस देख सकें जो भी हम कर रहे हैं।
तो यहाँ पे मैं एक पेरेंट डिक्लेयर करूंगा कंपोनेंट, और मेरा इंटेंशन ये है कि मैं ऊपर कंपोनेंट वन और टू को इस पेरेंट में इंक्लूड कर सकूं। तो अब मैं यहाँ पे टैग में Components को यूज कर रहा हूँ, जैसे हम HTML में यूज करते हैं, यहाँ पे इसको JSX बोलेंगे, तो मैं टैग की तरह उनको यूज करूंगा। पर आप देखोगे कि क्या ये चीज हम प्रॉपरली यूज कर पाते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले ये जो पेरेंट कंपोनेंट हमने बनाया है हमको इसको डोम में अटैच करना पड़ेगा। तो इंडेक्स JS पे जाते हैं और यहाँ पे हम पहले तो इम्पोर्ट करते हैं पेरेंट को, और उसी तरह से यहाँ पे पेरेंट को अटैच कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि कुछ भी रेंडर नहीं हो रहा है डोम पे, या इवन एरर आएगी हो सकता है। तो उसका एक रीजन है, आप केवल Functional Components ही बना सकते हो टैग वाइज, तो हमको इनको फंक्शन में पुट करना पड़ेगा। तो मैं एरो फंक्शन पुट कर रहा हूँ, ईजीएस्ट वे है। तो अब आप देखोगे कि पेरेंट कंपोनेंट चल गया। अभी तक हमने देखा कि हम कैसे वेरिएबल की तरह JSX को लिख रहे थे, लेकिन आपको कंपोनेंट को फंक्शंस की तरह लिखना चाहिए और फंक्शंस की तरह आप उनको अटैच करके कॉल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इस एग्जाम्पल में एक कंपोनेंट वन बनाया है और उसको मैं एक फंक्शन की तरह वहां पे कॉल कर रहा हूँ। तो ये Functional Component का एक एग्जाम्पल है। तो Functional Component को आप ब्रैकेट जैसे आप देते हो कि एग्जीक्यूट करने की तरह उस तरह से भी ले सकते हो। दूसरा तरीका है कि उसको आप टैग में भी ले। अब हम नेक्स्ट चीज इसमें करेंगे कि ऐप CSS हम देखेंगे। ये वो फाइल है जो एक तरह से आपको कुछ डिफॉल्ट CSS प्रोवाइड कर रही थी। अब मैं इसमें सारा CSS रिमूव करके हमारा कस्टम CSS हम लिख देते हैं। जैसे ग्रीन क्लास मैं डिक्लेयर कर रहा हूँ जो कलर ग्रीन देगा फॉन्ट को, तो यहाँ पे कलर ग्रीन हम लिख देते हैं। अब इस क्लास को अगर आपको इंक्लूड करना है जहाँ पे भी, तो आपको इंपोर्ट स्टेटमेंट लिखना होगा। तो जैसे यहाँ पे इसको इंक्लूड करना है तो यहाँ पे आप पहले क्लास लिखोगे और क्लास में ग्रीन लिख सकते हो। तो ये तो नॉर्मल HTML में हम ऐसा करते थे, तो अभी यहाँ कुछ आएगा नहीं। तो यहाँ पे पहली चीज तो आप क्लास नेम लिखोगे। अभी भी कुछ इंपैक्ट नहीं आया क्योंकि अभी तक हमने इंपोर्ट ही नहीं किया है CSS को। तो यहाँ पे मैं अब इंपोर्ट स्टेटमेंट लिखूंगा। इंपोर्ट स्टेटमेंट काफी ईजी है CSS के लिए। आप इंपोर्ट लिखोगे और उसके आगे आप CSS फाइल का नाम लिख दोगे। तो क्योंकि वो इसी फोल्डर में थी इसलिए हमने डॉट स्लैश यूज किया है। अगर उसकी रिलेटिव लोकेशन कुछ और है तो आप फुल लोकेशन दोगे। तो इस तरह से ये क्लास चल गया। तो क्लास नहीं देना है, क्लास नेम देना है, क्योंकि ये React है जिसमें JSX आप यूज कर रहे हो वो एक्चुअली में HTML नहीं है, वो JavaScript ऑब्जेक्ट है। वहां पे क्लास कीवर्ड आप यूज नहीं कर सकते। ग्रीन आपने दोनों जगह अप्लाई किया, तो इस तरह से आप स्टाइलिंग भी अप्लाई कर सकते हो कंपोनेंट। तो कंपोनेंट अपनी स्टाइल शीट्स भी अपने साथ रख सकता है, मतलब आप अलग अलग स्टाइल शीट को कंपोनेंट के अंदर ही अपलोड कर सकते हो ताकि हर कंपोनेंट की फाइल्स उसके साथ में रहें। तो एक तरह से कंपोनेंट पूरी तरह से एक इंडिविजुअल एंटिटी है। तो नेक्स्ट हम कंपोनेंट नाम से एक ऑब्जेक्ट, एक क्लास है वो इंपोर्ट करेंगे। तो ये एक तरह की क्लास है जिससे हम Class Components बना सकते हैं। तो उस क्लास को हम एक्सटेंड करके और Class कंपोनेंट बना सकते हैं। तो ये आपको React के मेन पैकेज में मिलेगी। यहाँ पे जैसे आप कंपोनेंट टू एक्सटेंड्स कंपोनेंट, जो ऊपर आपने इंपोर्ट किया है उसको आप एक्सटेंड कर सकते हो। तो आप कंपेयर कर रहे हो, ऊपर आपने एक चीज लिखी हुई है वो है Functional Components और ये है Class Component. और JSX आप देख रहे हो बाय डिफॉल्ट JSX यहाँ पे है, उसको आप यहाँ पे भी रिटर्न कर सकते हो। लेकिन क्लास में अगर आप रिटर्न स्टेटमेंट लिखते हो तो उसका कोई सेंस नहीं बनता, क्योंकि क्लास में एक्चुअली प्रॉपर्टीज और मेथड्स होते हैं। तो सपोज मैं इसके अंदर ये एच वन कुछ लिख रहा हूँ, इसका कोई मीनिंग नहीं है, ऑलरेडी आईडी वो समझ चुका है। तो आपको यहाँ पे एक रेंडर मेथड यूज करना होगा। किसी तरह से भी अगर आप स्ट्रिंग या कुछ भी करते तो वो एक्ट नहीं करेगा, आ, क्योंकि ये ऑलरेडी एक एरर है। तो क्लास ऑब्जेक्ट में प्रॉपर तरीका है एक रेंडर मेथड यूज करना। रेंडर मेथड में आप वही चीज रिटर्न करते हो जो आप जनरली Functional Components में रिटर्न करते थे। तो सेम काइंड ऑफ JSX आप यहाँ पे भी रिटर्न कर सकते हो। तो रिटर्न आपको हमेशा रेंडर के अंदर लिखना है। तो यहाँ पे मैं जैसे एच वन लिखता हूँ और कुछ Class Component ऐसा कुछ एक कमेंट लिख देता हूँ। अब इस कंपोनेंट को पहले आपको डोम पे अटैच करना होगा, तो अभी ये दिख नहीं रहा है क्योंकि ये डोम में है ही नहीं। तो मैं यहाँ Functional Components के अंदर इसको पुट कर देता हूँ। तो जैसे इसका नाम कंपोनेंट टू है, इसको मैं टैग्स में पुट कर देता हूँ जिससे कंपोनेंट की तरह बिहेव करेगा। तो अब आप देख रहे हो Class Component यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो एक तरह से क्लास से भी आप कंपोनेंट बना सकते हो, फंक्शन से भी कंपोनेंट बना सकते हो। क्लास में कुछ ऐसे आप प्रॉपर्टीज भी डिक्लेयर कर सकते हो जिनको हम क्लास प्रॉपर्टीज बोलते हैं, ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज, और उनको आप सीधे डायरेक्टली दिस डॉट नेम या इस तरह से कॉल कर सकते हो। डायरेक्टली आप नेम कॉल करोगे तो एरर आएगा क्योंकि ये क्लास है तो इसमें चीजें एक दिस रेफरेंस से आएंगी। तो आपको यहाँ पे दिस डॉट नेम यूज करना पड़ेगा। जनरली हम दिस और इस तरह की वैल्यूज नहीं देते, उससे हम प्रॉप्स और स्टेट कुछ यूज करते हैं जो हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। बट अभी के लिए आप समझ सकते हो कि क्लास और फंक्शंस दो तरीके हैं Components बनाने के, दोनों का पर्पस एंड पर्पस एक ही है, एक यूआई कंपोनेंट आपके लिए बनाना। यहाँ पे मैं इस क्लास को थोड़ा सा एक्सपेंड करता हूँ और इसमें एक और प्रॉपर्टी जो मैं यहाँ यूज करना चाहता हूँ। पर आप देखोगे रिटर्न में एक ही लाइन है। जब भी आप में रिटर्न में एक से ज्यादा लाइन या एक से ज्यादा एंटिटी देनी हो तो आपको JSX का रूल याद रखना होगा कि आपको एक पेरेंट चाहिए जिसके अंदर आप चाइल्ड पुट कर सकते हो, क्योंकि टॉप लेवल एक ही एलिमेंट हो सकता है JSX में। तो इस डिव के अंदर मैं एच वन पुट कर देता हूँ और सपोज एक और एच वन हमको चाहिए एज प्रिंट करने के लिए, तो एज कंपोनेंट या उसमें मैं एज लिख सकता हूँ। यहाँ पे दिस डॉट एज को मैं उस तरह से प्रिंट कर दूंगा। तो यहाँ मिसमैच हो रहा है, ये एच टू और एच वन लिखा हुआ है, को भी हम ठीक कर देते हैं। तो अब आप रिफ्रेश करोगे तो आप एक्सपेक्ट करते हो कि यहाँ प्रॉपर आउटपुट आना चाहिए, बट एक्चुअली में यहाँ कुछ एरर आ रहा है। तो सबसे पहले देखते हैं क्या एरर है। तो यहाँ पे हमने ये रिटर्न और इसके बीच में गैप क्रिएट कर दिया है। अगर हम रिटर्न के सामने लिखेंगे JSX तो वो प्रॉपरली वर्क करना चाहिए। तो अब आप ये देखेंगे कि यहाँ पे आउटपुट ठीक हो जाएगा। तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग Code concepts और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।